Then question number eight, the zeros of the quadratic polynomial x square plus k x plus k where k is not equals to zero is, आपको बताना है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप इस क्वेश्चन को अच्छी तरह से समझ लेते हैं तो quadratic polynomial as well as roots का रिलेशन कैसे क्या देखना है ये आप अच्छी तरह से जान लेंगे। तो इस क्वेश्चन को प्लीज़ आप पूरा अटेंटिव होकर समझिएगा, it is very very important. देखिए आपको दिया है x square plus k x plus k, this is your quadratic polynomial, क्योंकि इसमें पावर एक्स की है टू, हाईएस्ट पावर is to. अभी हमने इसके साथ क्वेश्चन किया था, आपको मैंने बताया था कि quadratic formula x is equals to होता है माइनस बी प्लस और minus of under root b square minus four a c upon two a. ये चीज़ आपकी होती है डी, डिस्क्रिमिनेंट। तो इधर आपका ए बी सी क्या होगा पहले आप ही देख लीजिए। आपका ए है वन, बी है के और सी है के, ए वन बी के और सी के। जैसे ही आपने वैल्यूज़ बी ए सी की इसमें रखी तो ये आपको मिल जाएगा माइनस के प्लस और minus of under root k square minus four into one into k the whole divided by two into one मतलब टू। अब आप यहाँ पे देखिए स्क्वायर रूट में आपको मिल रहा है के स्क्वायर माइनस फोर के, है ना। आपका जो डी था ये है के स्क्वायर माइनस फोर के। ये क्योंकि स्क्वायर रूट में है, स्क्वायर रूट हमेशा या तो ज़ीरो होता है या फिर ज़ीरो से बड़ा होता है, मीन्स पॉजिटिव होता है। स्क्वायर रूट कभी भी नेगेटिव नहीं होता है। तो हम लिखते हैं square root is always greater than equals to zero. Square root में जो भी वैल्यू आ रही है it is always greater than equals to zero. So k square minus four k आपको जो यहाँ पे मिला है ये भी वही होगा, greater than equals to zero, all right, क्योंकि स्क्वायर रूट में है। अब मैंने ऐसा के कॉमन लिया तो k into k minus four greater than equals to zero, all right. अब समझने वाली बात यह है कि मैं दो केसेस लेता हूँ, एक बार इज इक्वल्स टू का और एक बार ग्रेटर देन का। तो जैसे ही मैंने k into k minus four is equals to zero किया तो के ज़ीरो के इक्वल नहीं होगा, पहली चीज़। क्यों नहीं होगा? क्योंकि क्वेश्चन आपको दे रखा है कि k is not equal to zero, k zero के इक्वल नहीं है। लेकिन के माइनस फोर हो सकता है ज़ीरो के इक्वल हो। ये दोनों चीज़ का प्रोडक्ट ज़ीरो के इक्वल है। मतलब आप समझिए ए इंटू बी अगर ज़ीरो है और अगर ए ज़ीरो नहीं है तो इसका मतलब बी ज़ीरो है ना, तो ये तो ज़ीरो होगा।
प्रोडक्ट ज़ीरो होने के लिए किसी एक टर्म को ज़ीरो होना पड़ेगा। तो इन्होंने बोल दिया क्वेश्चन में कि के ज़ीरो नहीं है तो के माइनस फोर ज़ीरो होगा। Very very easy. All right, तो के माइनस फोर जब ज़ीरो होगा तो आपको के मिल जाएगा फोर। ऑल राइट, अब के फोर मिलने पे आपको ये क्या मिल रहा है, x is equals to minus four, k की जगह फोर रख दिया, प्लस और minus of four square minus four into four upon two, ठीक है, मतलब ये आपको ज़ीरो मिल रहा है overall. So minus four plus और minus of sixteen minus sixteen zero, under root of zero मतलब ज़ीरो अपॉन टू। अब आप देखिए आपको यहाँ पे दो रूट्स मिल रहे हैं, एक minus four plus zero by two और एक minus four minus zero by two. मुझे हंसी इस बात पे आ रही है कि प्लस माइनस ज़ीरो को आप ऐसा लिख सकते हैं और आपको लिखना पड़ेगा, आपको लिख के बताना पड़ेगा। वो इसलिए क्योंकि आपके पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो उसमें दो रूट्स होंगे, आपको ये शो करना पड़ेगा। तो minus two comma minus two, ठीक है। अब आप देखिए आपके पास ऐसा करने से इक्वल रूट्स आ गए, minus two and minus two. हम अगर हमारे ऑप्शंस देखें तो ऑप्शंस में वो क्या दे रखा है, are always equal, are always unequal. अभी ए बी को मैं नहीं देख रहा हूँ, सी और डी को देख रहा हूँ। तो आर ऑलवेज इक्वल क्या ये सही है, आर ऑलवेज अनइक्वल क्या ये सही है? आपका सी तो एलिमिनेट हो गया, लेकिन आपका डी भी एलिमिनेट हो जाएगा, सी और डी दोनों ही सही नहीं है। अब आप देखिए कैसे, जब मैंने के को फोर लिया तो मुझे इक्वल रूट्स मिले, क्या पता अगर मैं के को फाइव लूँ तो मुझे इक्वल रूट्स ना मिले। के को फाइव लेने में मुझे मिल रहा है x is equals to minus five plus और माइनस ऑफ अंडर रूट, मतलब माइनस फाइव प्लस और minus of twenty five minus twenty मतलब रूट फाइव अपॉन टू। अब आप देख लीजिए प्लस और माइनस है, एक जगह minus five plus root five हो रहा है और एक जगह minus five minus root five हो रहा है, मतलब दोनों वैल्यूज अलग अलग है। बोले तो ये दोनों रूट्स इक्वल नहीं है, these both roots are not equal. Why? Because on putting k is equals to five we are getting plus and minus, two different values. यहाँ पे ज़ीरो मिला था तो आपको सेम रूट आया था, पर यहाँ पे सेम रूट नहीं आ रहा है, तो इसीलिए आपके सी और डी ऑप्शंस नहीं होंगे। हर एक ऑप्शन को समझना ज़रूरी है कि वो क्यों है और क्यों नहीं है। ये क्वेश्चन को करने का मज़ा है और इसीलिए क्वेश्चन बहुत अच्छा है, आपको मैं हर एक केस को एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अब इसके ऑप्शंस ए और बी हम इसे भी चेक कर लेते हैं। देखिए आपने अभी जो सी और डी चेक करे उसमें के स्क्वायर माइनस फोर के को हमने ज़ीरो लिया था, जिससे के फोर आया था और के को फिर मैंने फोर के बाद फाइव ले लिया था। अब हम क्या करते हैं, के स्क्वायर माइनस फोर के ये जो स्क्वायर रूट आ रहा है आपका डिस्क्रिमिनेंट डी, इसको greater than equals to zero लेके चलते हैं और हम ये देखते हैं कि इससे क्या कंडीशन बनती है। एक मिनट मैं ये बोर्ड को रब कर देता हूँ यहाँ से।
हाँ, अब k square minus four k is greater than zero, ये वाला हम केस लेते हैं, ठीक है, क्योंकि स्क्वायर रूट है तो पॉजिटिव होगा। तो k into k minus four is greater than zero. अब आप सोचिए, ग्रेटर देन ज़ीरो मतलब पॉजिटिव वैल्यू लाने के लिए या तो k को ज़ीरो से कम होना पड़ेगा या फिर k को फोर से ज़्यादा होना पड़ेगा। आपको मैं ये चीज़ अभी याद करवा देता हूँ, बाय हार्ट करवा देता हूँ कि हमारे पास दो वैल्यू होती है जिसमें से कि एक वैल्यू छोटी है, एक बड़ी है, और greater than equal to zero होती है, ठीक है। तो ये छोटी वैल्यू से आपका वेरिएबल छोटा होता है और बड़ी वैल्यू से बड़ा होता है, ठीक है। ये होता कैसे है ये आप क्लास इलेवन में पढ़ेंगे लीनियर इनइक्वलिटीज़ में, लेकिन अभी आप इसको ये ध्यान रखिए कि ऐसा होता क्यों है, because it's a common sense. आपने अगर के को ज़ीरो छोटा लिया मतलब के को आपने नेगेटिव लिया, के को अगर मैं लेता हूँ लेटस से माइनस वन, ठीक है, ज़ीरो छोटा, तो ये वाली चीज़ पूरी हो जाएगी पॉजिटिव। क्यों? क्योंकि minus one into minus one minus four, negative into negative means positive, so anything which is positive is greater than zero. उसके बाद मैं के को लेता हूँ फोर से बड़ा, तो के को आप मान लीजिए फाइव, जैसा हमने भी लिया था, तो ये क्या हो जाएगा five into five minus four greater than zero मतलब पॉजिटिव, ठीक है। तो आपको ये दो वैल्यूज़ लेते हुए चलनी है, या तो के ज़ीरो छोटा हो या तो फोर से बड़ा हो। अब ऐसा करने के बाद आपकी जो वैल्यूज़ आपको मिल रही है वो दोनों नेगेटिव होगी, दोनों पॉजिटिव होगी, एक नेगेटिव होगी, एक पॉजिटिव होगी, ये हमें देखना होगा। अभी जो लास्ट एग्जांपल जिसमें मैंने के को फाइव लिया था, आपको क्या मिल रहा था, एक्स माइनस फाइव प्लस और minus of under root five upon two. अब minus five plus root five upon two minus five minus root five upon two. तो अब देखिए ये दोनों वैल्यूज़ क्या आ रही है, नेगेटिव। क्यों? क्योंकि रूट फाइव आपका क्या होता है, two point something, all right. तो इसीलिए हमारा ऑप्शन बी भी एलिमिनेट हो गया, ठीक, दोनों नेगेटिव हो सकते हैं। अब मैंने के को लिया at the extreme end minus four मान लीजिए, क्योंकि लेस देन ज़ीरो है तो मैं माइनस फोर ले सकता हूँ, माइनस फोर ऑब्वियसली ज़ीरो छोटा है, तो मुझे क्या मिल जाएगा, x is equals to minus of minus four plus और minus of under root k minus four और k minus four minus four minus four upon two. So plus four plus और माइनस ऑफ अंडर रूट, ये कितना हो रहा है आपका माइनस एट इंटू फोर मतलब थर्टी टू बाई टू। अब थर्टी टू क्या है आपका, four root two by two. आप ध्यान दीजिए फोर रूट टू इस फोर से बड़ा है, ओके। तो आपको एक वैल्यू मिलेगी positive, no doubt, four plus four root two by two, और दूसरी वैल्यू मिलेगी आपको नेगेटिव, ठीक।
इस तरह से आपको सारे केसेस बनाने हैं। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। सो, इसका आंसर होगा A, can not be both positive. दोनों नेगेटिव हो सकते हैं, इक्वल हो सकते हैं, अनइक्वल हो सकते हैं, लेकिन कभी भी दोनों पॉजिटिव नहीं हो सकते हैं। दोनों नेगेटिव हो सकते हैं, ये भी हमने चेक कर लिया। So A is the answer. Then question number ninth, if the zeros of the quadratic polynomial a x square plus b x plus c where c is not equal to zero are equal, then आपको बताना है। ये क्वेश्चन भी बहुत ईजी है लेकिन ट्रिकी है। देखिए a x square plus b x plus c ये आपका होता है जनरल फॉर्म। आप जानते हैं discriminant d is given by b square minus four a c. Then आखिरी चीज़ ये बोल रहे हैं जीरोस आर इक्वल. जब जीरोस इक्वल होते हैं तो डी की वैल्यू होती है ज़ीरो। फॉर इक्वल रूट्स या फिर zeros value of d discriminant is equal to zero. तो b square minus four a c is equal to zero, so b square is equal to four a c. अब यहाँ पे आके आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है, थोड़ा सा सोचना है। यहाँ पे आपको मिल रहा है b square, all right. B square एक स्क्वायर है, स्क्वायर हमेशा या तो ज़ीरो होता है या तो पॉजिटिव होता है। जैसा स्क्वायर रूट के केस में हमने देखा अभी, वही स्क्वायर के केस में भी होता है। स्क्वायर किसी भी नंबर का नेगेटिव नहीं हो सकता है, या तो ज़ीरो होगा अगर वो ज़ीरो है तो, या फिर ज़ीरो से बड़ा होगा मतलब पॉजिटिव होगा। ऑलराइट, तो आप खुद सोचिए, ए और सी, अगर इसमें से ए आपका पॉजिटिव हो जाए और बी नेगेटिव हो जाए तो पॉजिटिव इंटू नेगेटिव क्या मिलेगा आपको? आप वैल्यू रख लीजिए, ये टू हो जाए, ये माइनस थ्री हो जाए, so two into minus three minus six. क्या बी स्क्वायर माइनस सिक्स हो सकता है? हरगिज़ नहीं, कभी नहीं होगा। स्क्वायर हमेशा होता है पॉजिटिव। उसी तरह से मैंने अब इसको नेगेटिव कर लिया और इसको पॉजिटिव कर दिया तो भी माइनस सिक्स आ रहा है। मतलब ए और सी के साइन अलग-अलग नहीं हो सकते हैं, ए और सी को एक जैसा ही होना होगा। ए पॉजिटिव सी पॉजिटिव, तो पॉजिटिव मल्टीप्लाइड बाय पॉजिटिव मतलब positive, which is your b square. Okay, उसी तरह से अगर ए नेगेटिव है सी नेगेटिव है तो negative multiplied by negative minus two into minus three कर लीजिए आप भले ही, तो प्लस सिक्स पॉजिटिव। ओके, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। है बहुत ईजी पर है ट्रिकी। तो हमने क्या देखा, ए और सी के साइन सेम रहेंगे, A and C have the same sign, not the opposite sign. So this is your answer.
Then question number 10, if one of the zeros of a quadratic polynomial of the form x square plus ax plus b is the negative of the other, then it, आपको देखना है। ये भी अच्छा क्वेश्चन है, once again easy and tricky. आपको दिया है p x is equals to x square plus a x plus b. अब इसी के जस्ट नीचे आप इसका जनरल फॉर्म लिख लीजिए जिसमें दोनों रूट्स आते हैं, तो वो होता है क्या, x square minus alpha plus beta x plus alpha beta. इसके हम क्वेश्चंस भी कर चुके हैं। General form where you are having the roots as alpha and beta. अब इन्होंने बोला है वन ऑफ द रूट्स या one of the zeros is negative of the other, मतलब अल्फा आप मान लीजिए बीटा का नेगेटिव है, तो इन दोनों को कंपेयर करने पे, ऑन कंपेयरिंग आपको क्या मिल रहा है, a is equals to minus alpha plus beta. यहाँ से आपने अल्फा को माइनस बीटा रख दिया अंदर, तो minus beta plus beta is equals to zero, a आपका हो गया ज़ीरो। दूसरा आपको दे रखा था alpha beta is equals to b, so alpha into minus alpha is equals to b. एक ही बात है, या तो बीटा को आप माइनस अल्फा लिख दीजिए, अल्फा को माइनस बीटा लिख दीजिए, और beta into minus beta is equals to b. दोनों केस में आपको मिल रहा है माइनस ऑफ किसी भी एक रूट का स्क्वायर। अब एक बार फिर आप सिर्फ इस पर फोकस कीजिए, माइनस अल्फा स्क्वायर, तो अल्फा स्क्वायर या तो ज़ीरो होगा या फिर ज़ीरो से बड़ा होगा। इसके आगे अगर आप नेगेटिव साइन लगा देंगे तो डेफिनेटली ये पॉजिटिव तो नहीं होगा, ये फिर क्या होगा, less than equals to zero. Alpha square अकेला ज़ीरो के बराबर है, ज़ीरो से बड़ा है क्योंकि ये स्क्वायर है, और इसी स्क्वायर के आगे अगर आप नेगेटिव साइन लगा रहे हैं तो ये less than equal to zero हो जाएगा। ऑलराइट, तो अब देखिए आपका जो ये ए था ये हो गया ज़ीरो और बी ये आपका आ रहा है नेगेटिव। यहाँ पे आपका ए है लीनियर टर्म और बी है कांस्टेंट टर्म, तो कांस्टेंट टर्म आपका आ रहा है नेगेटिव एंड लीनियर टर्म आ रहा है ज़ीरो। ओके, सो इसका आंसर होगा option A, has no linear term. Linear term zero था, मतलब ये है नो, ये है ही नहीं मतलब। और कांस्टेंट टर्म बी ये आपका नेगेटिव, ये लिख देता हूँ मैं, ए ज़ीरो आ गया और बी नेगेटिव आ गया, ठीक। तो option number A, that is your answer. Then question eleventh, which of the following is not the graph of a quadratic polynomial.
ये क्वेश्चन तो बहुत ईजी है। देखिए, आप हमेशा ध्यान रखिए, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल या इक्वेशन जो भी आपकी होती है उसका ग्राफ या तो अपवर्ड पैराबोला होता है या तो डाउनवर्ड पैराबोला होता है। ओके, एक और चीज़ आपने देखी है कि जितनी जगह आपका ग्राफ एक्स एक्सिस को काटता है उतने उसके रियल रूट्स होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपका जो सी ऑप्शन है, इसमें आपका जो डाउनवर्ड पैराबोला है it is intersecting x axis at two distinct points. X axis को ये दो जगह काट रहा है, ऑलराइट, तो इसके दो रूट्स होंगे, तो बिल्कुल ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। ऑलराइट, ये वाला डी नहीं है क्योंकि ये एक दो तीन, तीन जगह एक्स एक्सिस को काट रहा है, इंटरसेक्ट कर रहा है, so it is a cubic polynomial. तो इसका आंसर होगा D. D is not the graph. अब बी और ए में क्या, एक्चुअली जो बी है ये बुक में थोड़ा सा नीचे दिया है, इधर कहीं है, मतलब ये एक्स को काट ही नहीं रहा है, एक्स को इंटरसेक्ट ही नहीं कर रहा है, और इवन ए में भी ये हवा में है। तो देखिए ये भी आपके क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। हम ये देखते हैं कि जितनी जगह ये एक्स को इंटरसेक्ट करेगा उससे आपको रियल रूट्स पता चलेंगे। ये आप ध्यान रखिएगा, real roots are determined by looking at the x axis. We have to see कि पॉलिनोमियल एक्स एक्सिस को कितनी जगह इंटरसेक्ट कर रहा है। लेकिन अगर ये एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट नहीं कर रहा है, इस तरह से है, तो ये दोनों केसेस आपके क्या होंगे, इमेजिनरी रूट्स, मतलब जहाँ पे आपके स्क्वायर रूट के अंदर कुछ नेगेटिव आएगा। ये चीज़ आप पढ़ेंगे इलेवेंथ क्लास में, इतना ज़्यादा आप, आपको डीप में नहीं जाना है। आप इतना ध्यान रखिए, क्वाड्रेटिक मतलब या तो अपवर्ड पैराबोला या तो डाउनवर्ड पैराबोला, दैट्स इट, इससे ज़्यादा नहीं। सो, इसका आंसर है डी।